अस्सलाम वालेकुम Indian recipe best में आपका स्वागत है। तो आज बना रहे Bangada machi ka salan.
अपन आज बना रहे Bangada machi ka salan। ये बांगड़ा मच्छी मैंने लिए उस सालन बनाने के लिए ये सब मसाला अपन पीसेंगे। मसाले में क्या है, सूखी मिर्ची, सूखी मैंने मिर्ची इतनी सारी ली है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से लेना। अगर आप तेज़ खाते कम हैं तो इसमें से आधा कर लेना। और एक चम्मच धनिया, एक चम्मच छोटा चम्मच है धनिया का, अक्का धनिया, छोटा चम्मच ज़ीरे का, एक टमाटर मीडियम साइज़ का, एक टुकड़ा गिला नारियल, बीस पच्चीस लहसुन के कलियाँ, ये सब अपने को साथ में पीसने का है। हाँ, फिर सालन में डालने के लिए अपन मैंने इतना कोकम भिगाई हूँ, ये कोकम भिगा के रख दी हूँ। ये मसाला पीसने के बाद में सालन बनाने का तरीका मैं आपको बताती हूँ।
अभी अपन टोप को करेंगे डेगची को गरम गरम हुआ के देखेंगे। गरम होने के बाद में अपन डालेंगे इसमें तेल, एक चम्मच और और एक चम्मच और एक से थोड़ा आधा। ज़रा तरी रहेंगी तो अच्छा लगता है सालन में। तेल को गरम होने देंगे। तेल गरम होने के बाद में अपन डालेंगे लहसुन के कलियाँ। वो थोड़ा पूरा अपने को ब्लैक लहसुन नहीं करना है, थोड़ा हल्का ब्राउन करना है। हल्का ब्राउन होने के बाद में मैंने आपको बताई थी मीडियम साइज़ का टमाटर काट के रखी, कड़ी पत्ता और टमाटर वो अपन साथ में अभी डाल देंगे, एक साथ ही डाल देंगे। उसको अच्छे से ये करेंगे। गैस को अपन स्लो ही रखेंगे, नहीं तो हाथ पे अपने छींटे उड़ेंगे। अब ग्राइंडर में जो मसाला पीस के रखी हूँ मैंने, जो आपको मसाला दिखाई थी, अब थोड़ा हिलाने के बाद अभी वो मसाला अपन डालेंगे। देखिए ये मसाला अपन अभी डाल रहे हैं। हाँ, अभी ग्राइंडर में थोड़ा सा पानी डाल के ग्राइंडर का मसाला पूरा अपन साफ़ करेंगे। ग्राइंडर में मसाला छोड़ेंगे नहीं। थोड़ा सा पानी हल्का डाल के, ग्राइंडर का मसाला पानी डाल के हिला के अपन वो मसाले का पानी उसमें डाल देंगे। अब अच्छे से थोड़ा हिलाएंगे उसको, मसाले को। मसाले को अच्छे से भुनेंगे अच्छे से उसको। मसाले को भुनने के बाद में अपन मैं बताती हूँ आपको। मसाला अच्छे से भुनने के बाद अभी अपन डालेंगे उसमें हल्दी डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी। इसमें अभी अपन मिर्ची पाउडर वो कुछ नहीं डालेंगे क्योंकि तो अपन ने लाल मिर्ची पीसे हुए, इसीलिए मिर्ची पाउडर नहीं डालेंगे इसमें। और ना अक्का धनिया भी नहीं डालेंगे क्योंकि तो अपन अक्का धनिया भी पीसे है। इसमें सिर्फ हल्दी पड़ेगी, इसके अंदर हल्दी ही डालेंगे और कुछ भी मसाले नहीं डालेंगे इसके अंदर। अभी अपने टेस्ट के हिसाब से अपन नमक डालें। मैंने मेरे टेस्ट के हिसाब से नमक डाली हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालना। अभी मसाले को अच्छा भुनेंगे अपन। मसाला अच्छा भुनने के बाद में अपन इसमें डालेंगे, देखिए, देखो कैसा लग रहा है मसाला, एकदम मस्त अच्छा से भुने गया है ना मसाला।
तरी भी दिखती है, मसाला भी। मसाला भुनेंगे तरी थोड़ी दिखती है। मसाला गाढ़ा होता है तो समझने का मसाला भुने गया है। अभी अपने को जितना क्वांटिटी में पानी चाहिए उतना ही पानी और मसाले में डालेंगे। और एक ही साथ में पानी डालेंगे, बार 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 पानी नहीं डालेंगे अपन। हम्म? मैं अभी एक गिलास पानी डाल रही हूँ। मैं एक गिलास पानी डाली अभी। हम्म? इतना ही पानी डालेंगे जितना अपने को सालन लगता है पकने में, जितना पानी चाहिए पहले स्टार्टिंग में उतना ही पानी डालना। अब मच्छी के टुकड़े डाली हूँ मैंने। मैं अपनी फैमिली के हिसाब से मच्छी में, क्यों तो सालन की मच्छी हमारे घर में कोई नहीं खाता है, सिर्फ मैं मेरे अकेले के सिवा, इसलिए मैं मच्छी सालन में कम डाल रही हूँ ऐसा। अब इसको देंगे अच्छे से बॉईल होने के लिए। बॉईल होने के बाद
अभी अपन इसके अंदर बॉईल देखो हो गया है। अब मैं कोकम जो भिगा के रखी थी वो कोकम डालेंगे। बस अभी इसके अंदर थोड़ा सा हल्का हिलाएंगे और पकने देंगे सालन को। सालन पूरा पकने के बाद मैं आपको बताती हूँ। हाँ, अभी उसको पकने देंगे। देखिए अभी अपना सालन हो गया है रेडी। मेरे को जितना चाहिए मच्छी भी अच्छी से माशाल्लाह पक गई है। देखिए मस मच्छी के अंदर भी अच्छा मसाला गया है। अभी अपन करेंगे गैस को बंद। देखो मेरे को इतना चाहिए, आपको अगर और पतला चाहिए तो थोड़ा पतला रख सकते, थोड़ा गाढ़ा चाहिए तो और गाढ़ा रख सकते, वो आपके ऊपर। अभी तो मेरा तो ये पक गया है, अपना हो गया सालन रेडी Bangada machi का।
तो देखिए Bangada machi ka salan ready हो गया है, बहुत ही यमी एंड टेस्टी है। तो आप लोग भी ज़रूर बनाना और वीडियो को फुल वॉच करना। तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब भी कीजिए आप लोग। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।